हेलो दोस्तों, नमस्कार, हरे कृष्णा, गुड मॉर्निंग। स्वागत करता हूँ आपके और हमारे चैनल Flame Sports में। GSW वर्सेस मेम्फिस ग्रिजलीज, ये मुकाबला टाइट हो सकता है या नहीं, लेकिन दोस्तों आगे मैं आपको बताऊंगा, तो वेट करना है, ठीक है। तीन दो गेम जीएसडब्ल्यू, दो गेम मेम्फिस, तो अगर एक गेम जीएसडब्ल्यू जीत गया तो टाटा बाय बाय कहना पड़ेगा मेम्फिस को, ठीक है। तो स्टार्ट करेंगे स्टार्टिंग लाइनअप से। Stephen Curry, Klay Thompson, Andrew Wiggins, Draymond Green और कमिंगा आपको स्टार्ट करता हुआ देखने को मिल सकते हैं। बाकी फाइनल स्टार्टिंग लाइनअप का आपको वेट करना पड़ेगा, जब अपडेट होगी मैं आपको टेलीग्राम चैनल पर इन्फॉर्मेशन दे दूंगा। उसके बाद बात आती है दोस्तों मेम्फिस की, तो मेम्फिस भी दोस्तों स्ट्रॉन्ग टीम है, लेकिन आपको पता है कि अब आउट होने वाला है मरेंट, तो मरेंट की जगह दोस्तों थाइस आपको देखने को मिल सकता है, डेजमन बेन है, डिलन ब्रुक्स है, ब्रेंडन क्लार्क तो बेन से खेल रहा है, तो जेरन जैक्सन जूनियर और स्टीवन एडम्स ये आपको स्टार्टिंग लाइनअप में देखने को मिल सकते हैं। अभी लास्ट का गेम दोस्तों आपने देखा होगा किस तरह से वन साइडेड तरीके से विथआउट जा मरेंट मेम्फिस ने जीएसडब्ल्यू को क्यों हराया। दोस्तों मेरे ख्याल से तो ये ना यानी कि मुमकिन नहीं है, लेकिन दोस्तों कुछ आपको आप समझ रहे हो मैं क्या बोलना चाहता हूँ, कुछ ऐसी वजह से हार गए होंगे, शायद पहले से ही नहीं हो, ऐसा हो भी सकता है, मेरे को नहीं मालूम, ठीक है। ये दोस्तों देख सकते हो वॉरियर्स का लास्ट गेम का रिकॉर्ड है, जिसमें दोस्तों किसी भी कोई खास आपको परफॉर्मेंस की देखने को ही नहीं मिलेगा। तो ये दोस्तों आप ओट कर दीजिए, इससे अगर आप देखोगे तो आप भी कंफ्यूज होंगे कि इसमें तो ये सारा परफॉर्मेंस चला, इसमें दोस्तों मुड़ी चला था तो हम मुड़ी को लेंगे, ऐसा नहीं है भाई लोग, ठीक है। अगर वन साइडेड गेम गया तो आप इस टाइप का परफॉर्मेंस की उम्मीद कर सकते हो, क्योंकि अगर वन साइडेड गेम गया तो इस टाइप का आपको गेम देखने को मिल सकता है, क्योंकि जो छोटे छोटे खिलाड़ी है उसको भी टाइम मिलेगा, ठीक है। लेकिन दोस्तों टाइट मैच गया तो टाइट मैच कुछ इस टाइप से आपको देखने को मिल सकता है। आप दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो एंड्रू विगिन्स ने डबल डबल लगाया था, क्ले थॉम्पसन ने भी अच्छा काम किया था और करी ने दोस्तों 32.5 रिबाउंड और दोस्तों 8 असिस्ट स्कोर किया था। बाकी दोस्तों ग्रीन भी 11 रिबाउंड 5 पॉइंट स्कोर किया था। जॉर्डन पूले ने बेंच से आके भी अच्छा काम किया था और ऑटो पोर्टर भी ठीक ठाक खेला था, लूनी को टाइम मिला था, ठीक है। तो यही उसके मेन खिलाड़ी है, इसके अलावा कोई मेन खिलाड़ी नहीं है। इसके अलावा जो है उसको कम समय मिलने वाला है। कमिंगा ऑब्वियसली स्टार्ट करेगा तो थोड़ा सा उसको ज़्यादा समय मिल सकता है। स्टार्टिंग लाइनअप dream11 की टीम अपडेट मैं आपको यहाँ पे कर दूंगा, ये बिल्कुल ही फ्री है। आप दोस्तों देख सकते हो सेम टीम हम पोस्ट करते हैं और बहुत सारे लोग विनिंग करते हैं, ठीक है। ये टेलीग्राम चैनल है हमारा, आप यहाँ पे देख सकते हो, इसमें आपको स्मॉल लीग की प्लस ग्रैंड लीग की विनिंग देखने को मिल जाएंगी। आप देख सकते हो एक ग्रैंड लीग फर्स्ट रैंक है। वो नीचे जाएंगे दोस्तों आपको और विनिंग देखने को मिलेगी, आप यहाँ पे देख सकते हो कुछ इस तरह से। आप भी विनिंग करना चाहते हो तो कहीं और जाने की जरूरत नहीं है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन चेक करें भाई लोग, टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, ठीक है, बिल्कुल फ्री है, ज़रूर ज्वाइन कीजिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन चेक करें। उसके बाद दोस्तों ग्रिजलीज की बात करूँ तो ग्रिजलीज देख सकते हो लास्ट गेम में दोस्तों डिलन ब्रुक्स कोई खास नहीं खेला था, ठीक है, बारह पॉइंट चार रिबाउंड चार असिस्ट, लेकिन अच्छा खेल गया था। तो जैक्सन है, उसने दोस्तों इक्कीस पॉइंट एट रिबाउंड तीन असिस्ट दो ब्लॉक एक स्टील किया था, ये अच्छी बात है। थाइस जोन्स ने भी अच्छा काम किया था, ट्वेंटी वन पॉइंट नौ असिस्ट और दो स्टील किए थे, बहुत ही अच्छा काम कह सकते हैं। मेल्टन ने दोस्तों लास्ट गेम में अच्छा खेला था, सेकंड लास्ट गेम में उसको मौका नहीं मिला था, आपके सामने है, देख सकते हो, इसमें अच्छा काम किया था, टेन पॉइंट फोर रिबाउंड दो स्टील किया था। उसके डेजमन बेन की बात करूँ twenty one point one rebound दो असिस्ट स्कोर किया था।
डेजमन बेन दोस्तों सिर्फ चौबीस मिनट ही खेला था, आप यहाँ पे देख सकते हो। उसके बाद दोस्तों G H William twenty two minute, Steven Adams twenty one minute, Kyle Anderson ninety minute, Konchar दोस्तों फिफ्टी मिनट, ब्रेंडन क्लार्क ओनली चौदह मिनट, ठीक है। बाकी प्लेयर्स को आप अवॉइड कर सकते हो, उसमें मेरे ख्याल से कोई उतना अच्छा खास समय उसको नहीं मिलने वाला। सेकंड लास्ट गेम की बात करूँ ग्रिजलीज की, ये भी आप दोस्तों देख सकते हो। इसमें दोस्तों डेसमंड बेन तो नहीं चला था, लेकिन Tyus Jones, Dillon Brooks, Jaren Jackson, Steven Adams, Kyle Anderson, ये सारे प्लेयर्स बहुत ही अच्छी तरीके से चल गए थे। तो बोलो इसमें आपको दो टाइप की टीम बना सकते हो अगर आप एसएल खेल रहे हो तो, ठीक है। तो इस दोस्तों आपको पता है स्टीवन करी बहुत ही अच्छा ऑप्शन है, यहाँ पे क्ले थॉम्पसन अच्छा ऑप्शन है। यहाँ पे खास करके आपको ये डिसाइड करना है कि विगिन्स है, ब्रूक्स है, एंडरसन है, पोर्टर है, चार खिलाड़ी है, ठीक है। इसमें से तीन खिलाड़ी हाई क्रेडिट के है और एक क्रेडिट दोस्तों थोड़ा बहुत कम क्रेडिट का है। अगर इसको लेना है तो कौन सी टीम बना सकते हो, ये मैं आपको ये भी दिखाऊंगा। ब्लेंडर क्लार्क को दोस्तों बहुत ही कम मौका मिल रहा है क्योंकि मेन सेंटर यहाँ पे स्टीफन एडम्स आ गया है इसकी वजह से, ठीक है, स्टीवन एडम्स। तो अगर कमिंगा स्टार्ट करता है तो वो भी ले सकते हो, वरना जेम्स विलियम दोस्तों आप ले सकते हो क्योंकि बेंच से आके उसको भी टाइम मिलेगा। उसके बाद दोस्तों जैक्सन यहाँ पे अच्छी पिक है, स्टीवन एडम्स अच्छी पिक है। अभी दोस्तों मेरे को ऐसा लग रहा है कि ये मुकाबला गोल्डन स्टेट वॉरियर्स के फेवर में आ सकता है और इजी तरीके से मेम्फिस को हरा सकते हैं, ऐसा मुझे लग रहा है। तो उसके मुताबिक अगर हम टीम बनाए तो हम यहाँ पे अगर कमिंगा स्टार्ट करें तो कमिंगा को ले सकते हैं, हम यहाँ पे दोस्तों पोर्टर के साथ जा सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे थाइस जोन्स लेना बहुत ज़रूरी है। हमारे पास दोस्तों पंद्रह क्रेडिट बचा है तो पंद्रह क्रेडिट में हम यहाँ पे जॉर्डन पुले को भी ले सकते हैं। कुछ इस तरह से आप अपनी टीम जो है बना सकते हो, ठीक है। इसमें चेंज करना भाई लोग हो सकता है चेंज, आप बुले की जगह दोस्तों आप यहाँ पे एंड्रू विगिन्स ले सकते हो, नौ पॉइंट यानी कि दोस्तों नौ पॉइंट फाइव क्रेडिट बचेगा। तो उसमें दोस्तों यहाँ पे तो कोई अच्छा प्लेयर नहीं आएगा, लेकिन विगिन्स की जगह हम डिलन ब्रुक्स लेंगे तो कार्ल एंडरसन आ जाएगा, ठीक है। आप यहाँ पे आपके सामने है, आप देख सकते हो। इस तरह से आप अब अगर मेम्फिस के फेवर में मैच बनाना चाहते हो तो इस तरह से आप बना सकते हो। उसके बाद दोस्तों जो मैंने पहला टीम बताया वो दोस्तों पुले के साथ था। बाकी दोस्तों फाइनल अपडेट तो आपको टेलीग्राम चैनल पे ही मिलने वाला है। दोस्तों यहाँ पे एक और बात मैं आपको बता दूं कि ऑटो पोर्टर जो है ना अभी क्वेश्चनेबल बताया जा रहा है, तो उसका आपको वेट करना है। इसीलिए दोस्तों जो मॉर्निंग में अपडेट आता है वो खास करके बहुत ज़रूरी होता है और मैं यूट्यूब पे अपलोड नहीं कर सकता, इसकी वजह से टेलीग्राम चैनल पे मैं आपको बताता रहता हूँ। तो उसके बाद यहाँ पे डेजमन बेन का फॉर्म दोस्तों इस सीरीज़ में डाउन ही रहा है, ठीक है। तो जॉर्डन पूले दोस्तों बहुत कम लोगों की नज़र होगी, ये दोस्तों अच्छा कर सकता है ऐसा मुझे लग रहा है, ठीक है। और बहुत कम लोगों की नज़र होगी ड्रीमन ग्रीन पे, तो ये दो प्लेयर दोस्तों सीक्रेट पिक है, इसको आप जरूर ट्राई करें। आप अपनी एसएल की टीम में भी ट्राई कर सकते हो, ठीक है। ऐसा कोई नहीं है कि इसको सिर्फ ग्रैंड लीग में आपको ट्राई करना है। खास करके दोस्तों जो पावर फॉरवर्ड और स्मॉल फॉरवर्ड सेक्शन में सिलेक्शन करना है वही आपको उसमें नोंद, खास करके दोस्तों पावर फॉरवर्ड सेक्शन में कोई उतना अच्छा आपको खास देखने को नहीं मिलेगा, तो इसमें से ही आपको एक अच्छी पिक पिक करनी है जो आपको लाइन आउट होने के बाद पता चल जाएगा, ठीक है। और कुछ यार बात करें तो सात क्रेडिट की पिक यहाँ पे मेल्टन है, लेकिन कभी-कभी वो बहुत ही अच्छा काम कर जाता है। तो एक ग्रैंड लीग की दोस्तों बहुत अच्छी पिक है, इसको जरूर से जरूर ट्राई करें अपनी ग्रैंड लीग की टीम में। तो bye friends, Hare Krishna, take care.